मिसेز रोजी हमेशा शिकायत करती हैं कि वो पैसे नहीं बचा सकती. उन्हें समझ में नहीं आता कि उनका पैसा जाता कहां है. वो मंथली एक्सपेंसेस को ट्राक करने के बारे में सोचती हैं, लेकिन फेल हो जाती है. मिस्स रोजी में चीजें खरीदने की इंपल्स हाई है वो अलग-अलग चीजों पर पैसा खर्च करती हैं जो उनके लिए फाइदेमन भी नहीं है Mostly लोगों ने शिकायत की है कि उनका बजट काम नहीं करता है उनके पास ऐसे बजट हैं जो पेपर्स, एक्सल शीट या बजट सौफवेर में अच्छे लगते हैं लेकिन महीने के अंत में उन्हें उम्मीद के मताबिक फल नहीं मिल पाता है वे समझ नहीं पा रहे हैं कि क्या हुआ क्योंकि उनके पास planned expenses की real expenses से तुलना करने के लिए data नहीं है बहतर होगा कि आप रोजाना अपने खर्चों पर ध्यान दे ऐसे कई free tools available हैं जिनके द्वारा आप mobile applications पर अपने daily expenses को note कर सकते हैं अपने expenses को रोजाना लिखने से आप समझ पाएंगे कि आपका पैसा कहां जाता है दो महीने तक अपने खर्चे लिखने के बाद आपको जल्दी पता चल जाएगा कि कौन से खर्चे जरूरी थे और कौन से unnecessary ऐसा करने से आप अपने बेकार के expenses को कम कर सकते हैं और अधिक पैसे बचा सकते हैं कई तरह के खर्चे भी हैं जिनने आप टाल सकते हैं अपने immediate satisfaction को control करके आप अपने payments की जाच कर सकते हैं इसलिए अपने हर पैसे को track करें कि वो कहां जा रहा है और ये आपके लिए बहुत helpful होगा क्योंकि हर महीने के अंत में आपकी position tight नहीं होगी